प्यारे बच्चों, आज हम संगम बुक की पहली वर्कशीट कर रहे हैं, जिसका नाम है भुलक्कड़ भोली। दी गई कविता को पढ़कर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो पहले हम ये कविता पढ़ लेते हैं, उसके बाद उसके क्वेश्चंस के आंसर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। उल्टा पुल्टा काम हमेशा नन्ही भोली करती थी। जो करना वह याद न रहता, भोली नहीं सुधरती थी। सोमवार वह भूली बस्ता, मंगलवार भूली पढ़ना पाठ। छोड़ दिया बुधवार खुला नल, बना दिया पूरा घर घाट। गुरुवार को दो चुटियों के बदले कर ली चुटियाँ तीन। शुक्रवार को जापान के बदले नक्शे में लिख डाला चीन। शनिवार को छूट गई बस, शाला जाना रहा न याद। चल दी रविवार को शाला, वह समय हुआ उसका बर्बाद। तो इस कविता में एक लड़की है जो बहुत ही भुलक्कड़ है, सारे काम उल्टे पुल्टे कर देती है और वह बहुत सारी चीज़ें भूल जाती है। तो चलिए अब इस कविता से संबंधित प्रश्न उत्तर कर लेते हैं। कविता में दिए गए कुछ चीज़ों के चित्र बनाकर रंग भरिए। तो जैसे बस्ता है, उसके सामने एक ड्राइंग मैंने पेस्ट की है, तो आप ऐसे ड्राइंग बना सकते हैं इसके सामने और उसमें कलर कर सकते हैं। नल, बस, चुटिया, तो ये आपको इसके सामने ड्रॉ करना है। प्रश्न दो, कविता को पढ़कर उत्तर दीजिए। एक सप्ताह में कितने दिन होते हैं? तो एक सप्ताह में सात दिन होते हैं। चलिए अगले पेज पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, सप्ताह में किस दिन छुट्टी होती है? तो सप्ताह में रविवार को छुट्टी होती है। मंगलवार और गुरुवार के बीच कौन सा दिन आता है? तो मंगलवार और गुरुवार के बीच बुधवार आता है। सप्ताह का पहला दिन कौन सा है? इस दिन भोली क्या भूल गई थी? सप्ताह का पहला दिन सोमवार है, उस दिन भोली बस्ता भूल गई थी। मंगलवार को भोली पढ़ना भूल गई थी। क्या आप भी कभी पढ़ना भूल जाते हैं? जब आप पढ़ना भूल जाते हैं तो आपको कैसा लगता है? तो इस प्रश्न का उत्तर आप स्वयं लिखेंगे कि जब आप पढ़ना भूल जाते हैं तो कैसा फील करते हैं, क्या ऐसा कभी हुआ है कि पढ़ना भूल गए हों। अगला प्रश्न है, शुक्रवार के दिन भोली ने क्या किया? शुक्रवार को भोली ने नक्शे में जापान के बदले चीन लिख दिया। किस दिन भोली ने नल खुला छोड़ दिया? तो बुधवार को भोली ने नल खुला छोड़ दिया। सप्ताह में कौन कौन से दिन श अक्षर से शुरू होते हैं? तो शुक्रवार और शनिवार।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों के अर्थ लिखिए। पाठशाला। तो ऐसी जगह जहाँ विद्यार्थियों को पढ़ना लिखना सिखाया जाता है, उसे हम पाठशाला कहते हैं। तो इसको हम विद्यालय भी लिख सकते हैं। घाट, तट या किनारा। नक्शा, मानचित्र भी कह सकते हैं, तस्वीर या फिर चित्र। चुटियाँ, सिर के गुथे हुए बाल या फिर शिखा। अब हम अगले पेज पर चलते हैं। प्रश्न चार, हमारे देश का क्या नाम है? हमारे देश का नाम भारत है। इस कविता में कौन कौन से देशों का नाम आया है? तो इस कविता में जापान और चीन का नाम आया है। खुला नल छोड़ना क्यों गलत है? क्या आप भी कभी नल खुला छोड़ते हैं? खुला नल छोड़ने से पानी बर्बाद होता है। नहीं, मैं कभी नल खुला नहीं छोड़ती हूँ। प्रश्न सात, यदि आप ऐसे खुले नल को देखते हैं जिससे पानी बह रहा है तो आप क्या करेंगे? हम उसे तुरंत बंद कर देंगे। कविता में कौन कौन से चार अक्षर वाले दिन आए हैं? तो सोमवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार और रविवार। कविता में एक शब्द आया है उल्टा पुल्टा, जैसे और अन्य शब्द भी ढूंढकर लिखिए, जैसे खटर पटर, चटर मटर। तो इस तरह से आप अपने आप से भी कुछ शब्द लिखेंगे। भोली स्कूल कैसे जाती थी? भोली बस से स्कूल जाती थी। प्रश्न ग्यारह, भोली की कक्षा के बच्चे स्कूल में पैदल या अन्य साधनों से आते हैं, उनको चार्ट द्वारा दर्शाया गया है। तो एक तरफ़ साधन लिखा है, एक तरफ़ बच्चों की संख्या। तो एक स्माइली का मतलब है तीन बच्चे। तो पैदल जाने वाले बच्चे तीन को हम पाँच से गुना कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे तो पंद्रह आ जाएगा। साइकिल से जाने वाले बच्चे छः हैं, रिक्शा से जाने वाले बच्चे बारह हैं, मोटरसाइकिल से जाने वाले नौ हैं और बस से जाने वाले तीन हैं। तो अब हमें प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं। भोली की कक्षा में कुल कितने बच्चे हैं? तो भोली की कक्षा में कुल 45 यानी कि 45 बच्चे हैं। सबसे ज़्यादा बच्चे विद्यालय कैसे आते हैं? तो सबसे ज़्यादा बच्चे विद्यालय पैदल आते हैं। अगला प्रश्न है, रिक्शे के द्वारा कितने बच्चे विद्यालय आते हैं? तो रिक्शे के सामने चार स्माइली हैं, तो एक का मतलब तीन, तो चार का मतलब बारह। तो रिक्शे से बारह बच्चे विद्यालय आते हैं। अब हम अगले पेज पर चलते हैं।
प्रश्न बारह है, आपका मनपसंद दिन कौन सा है और क्यों? तो इस प्रश्न का उत्तर आप खुद लिखेंगे कि आपका मनपसंद दिन कौन सा है और वो क्यों पसंद है। प्रश्न तेरह, फूल की पंखुड़ियों में सप्ताह के दिनों के नाम लिखकर अपनी पसंद के रंग भरिए। तो जो फूल की पंखुड़ियां हैं उनमें सप्ताह के दिन लिखे हुए हैं, इनको देख के आप लिखेंगे और उसमें कलर करेंगे। सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार और रविवार। Question number fourteen, now write the names of weekdays in English in the circles given below. तो इसमें हमें इंग्लिश में वीकडेज नेम लिखने हैं। Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. प्रश्न पंद्रह, आपके घर की भाषा में दिनों के नाम क्या बोले जाते हैं, लिखिए। तो इसका आंसर भी आप खुद लिखेंगे कि आपके घर में दिनों के नाम को कैसे बोला जाता है। Question sixteen, Radhika is a student of class four. Given below are the activities which she did during the last week. Complete the names of weekdays. तो इसमें बीच बीच में से कुछ लेटर्स जो हैं वो वीकडेज से हटाए गए हैं, तो उनको आपको कंप्लीट करना है। तो इसको देख के आप उनको फिल करेंगे। अब कुछ क्वेश्चंस हैं। Radhika cleaned her book shelf on. तो पिक्चर देखो और बताएं कि राधिका बुक सेल्फ किस दिन साफ करती है, तो वो उसमें आएगा Wednesday. Thursday come between dash and dash, तो Thursday come between Wednesday and Friday. Radhika went to the market on. Radhika went to the market on Saturday. Radhika did various activities throughout dash days in a week. Radhika did various activities throughout all days in a week. Radhika watered plants on Tuesday. Radhika went for a walk on Monday. Radhika played badminton on Friday. Radhika attended an fun- a function on Thursday. She worship, worships God on Sunday. Last है जिसमें खाली जगह दी है, is your holiday, तो Sunday is your holiday. Question seventeen, prepare your weekday routine below. तो एक तरफ वीकडेज लिखे हैं और उसके सामने रूटीन एक्टिविटीज लिखी हैं। तो यहाँ पर आप अपना टाइम टेबल बनाएंगे कि इस वीक में आप क्या-क्या करेंगे। तो वहां पे वीक डे जैसे मंडे लिखा, तो मंडे की अपनी activity, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, इस तरह पूरे वीक की अपनी एक्टिविटी बनाएंगे, रूटीन यहाँ पर लिखेंगे और उसको फॉलो करेंगे। तो सभी बच्चे इस वर्कशीट को अपनी बुक में करेंगे और मंडे को कक्षा अध्यापिका को जरूर दिखाएंगे। धन्यवाद।